हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब? मैं आशा करती हूँ कि आप सब लोग अच्छे होंगे। फ्रेंड्स, आज की जो रीडिंग है इसमें हम देखेंगे कि आपके जो पर्सन हैं क्या वो आपको मिस कर रहे हैं। तो सबसे पहले देखेंगे कि आप दोनों के बीच में अभी क्या सिचुएशन है, क्या चल रहा है। एंजल्स प्लीज़ गाइड मी, जो भी ये रीडिंग देख रहे हैं क्या उनके और उनके पर्सन के बीच में इस वक्त क्या चल रहा है। जो भी रीडिंग देख रहे हैं उनके और उनके पर्सन के बीच में इस वक्त क्या चल रहा है। म्यूचुअल एनर्जीज क्या है। रिलीज का कार्ड यहाँ पर आया है। ऐसा लगता है कि अभी सिचुएशन आप दोनों के बीच में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लमेटिक है, या तो रिलेशनशिप ऐसा लगता है कि एंडिंग के तरफ है, या इस पर्सन, ये पर्सन बहुत ज़्यादा अपसेट हैं या फिर आप अपसेट हैं, क्योंकि दोनों की म्यूचुअल एनर्जीज है। दोनों ही इस वक्त जो है रिलेशनशिप को लेकर काफ़ी स्ट्रगल कर रहे हैं। देखते हैं कि आपकी क्या एनर्जी है, आपकी ओवरऑल एनर्जी क्या है इस सिचुएशन में, आपकी क्या एनर्जी है, ग्रोथ, और आपके पर्सन की क्या एनर्जी है, आपकी, आपके पर्सन की क्या एनर्जी है इस वक्त। यहाँ पर है इम्पेशंस। देखिए, आपकी एनर्जी ऐसे नज़र आ रही है कि आ, आप इस वक्त अपने लाइफ में ग्रो कर रहे हो, या तो आप अपने फाइनेंशियल चीज़ों में बहुत फोकस्ड हो और फाइनेंशियली ग्रो कर रहे हो, और या फिर आप इमोशनली खुद को हील कर चुके हो या करने के प्रोसेस में हो। और जैसे कि ग्रीन कलर जो है ये बता रहा है कि आप अपने हार्ट चक्रा, इस वक्त आपके हार्ट चक्रा में आप बहुत वर्क कर रहे हो और आप साथ में अपने लाइफ में जो भी चल रहा है उसमें आगे बढ़ने की कोशिश कर रहे हो और फाइनेंशियली और अपने करियर में आप फोकस्ड इस वक्त हो। यहाँ देखिए आपके पर्सन की एनर्जी आई है इम्पेशंस। ये पर्सन इस वक्त खुद को बहुत ही ऐसे सिचुएशन में देख रहे हैं जहाँ कि इनको रास्ता नहीं नज़र आ रहा है आगे लाइफ का। ये आप दोनों की म्यूचुअल एनर्जीज इसलिए आई है क्योंकि ये आपके पर्सन की ज़्यादा एनर्जीज लग रही है, क्योंकि आप इस फेज़, जो ये फेज़ है, जो दुख तकलीफ वाली फेज़ है, आप उसे निकल रहे हो या निकल चुके हो। अपने पास्ट में आप इस पर्सन के लिए हो सकता है बहुत ज़्यादा रोए हो, पर अब ये पर्सन जो है, ये पर्सन उस एनर्जी में है। अब ये पर्सन बहुत ज़्यादा इम्पेशंस है, ये आपके तरफ आना चाहते हैं, पर ऐसा लगता है कि आप अपने लाइफ में आगे बढ़ चुके हो। ठीक है, तो ये आप दोनों की म्यूचुअल एनर्जीज थी। तो देखते हैं आपके पर्सन क्या आपको इस वक्त मिस कर रहे हैं। एंजल्स प्लीज़ गाइड मी, जो भी मेरे व्यूअर्स हैं कि उनके पर्सन उनको मिस कर रहे हैं।
पहला कार्ड है यहाँ पर एट ऑफ वैंड्स। डेफिनेटली हाँ, मिस कर रहे हैं, पहला कार्ड ही आ चुका है। आपके लिए बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग इस वक्त अट्रैक्शन है, पैशन है, ठीक है, बर्निंग डिज़ायर है आपके लिए। आपको बहुत बुरी तरीके से अपनी लाइफ में वापस चाहते हैं। देखिए यहाँ पर भी इम्पेशंस का कार्ड आया था, बुरी तरीके से चाहते हैं कि आपसे बात हो और आपके पास आना चाहते हैं, ठीक है, इस रिलेशनशिप को आगे बढ़ाना चाहते हैं। आपको देख के बहुत ज़्यादा आपके पर्सन एक्साइटेड है इस रिलेशनशिप को लेके, या फिर सिचुएशन में जो है चाहते हैं कि सब कुछ जल्दी हो। हो सकता है बहुत स्लो चल रहा है। क्या आपके पर्सन आपको मिस करते हैं? यहाँ पर है फाइव ऑफ वैंड्स। देखिए आप दोनों के बीच में रिलेशनशिप आप दोनों का ऐसा है कि आ, मुझे ऐसा लगता है कि आपको शायद नहीं पता आपके पर्सन कैसे फील कर रहे हैं और आपके पर्सन को भी नहीं पता है कि वो आप क्या फील कर रहे हो। तो एक तरीके से कंफ्यूजन है। तो एक तरफ ऐसा भी मुझे लग रहा है कि ये पर्सन जो है आपको बहुत लाइक करते हैं, आपके लिए बहुत पैशनेट है, पर दूसरी तरफ जो है एक्सटर्नल जो सर्कमस्टेंसेस है आप दोनों के रिलेशनशिप में, उसकी वजह से बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स आ रही है। किसी दूसरे लोगों का एक्सटर्नल इन्फ्लुएंस की वजह से प्रॉब्लम आ रहा है, या फिर इस पर्सन के खुद के जो है मेंटल थॉट उसकी वजह से ये आपको कम्युनिकेट नहीं कर पा रहे हैं, या फिर दूसरों की वजह से नहीं कर पा रहे हैं। आपके पर्सन क्या आपको मिस कर रहे हैं? क्या आपके पर्सन आपको मिस कर रहे हैं? टेन ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड यहाँ पर आना चाह रहा है। देखिए आपके पर्सन जो है वो आ, बहुत सपने देख रहे हैं, सपने ऐसे देख रहे हैं कि आपके साथ फैमिली है, उनको ऐसा लगता है वो आपको लाइफ की सारी खुशियाँ दे सकते हैं इस वक्त, आपको फाइनेंशियल स्टेबिलिटी दे सकते हैं, और वो अपने लाइफ में भी स्टेबिलिटी कहीं ना कहीं ढूंढ रहे हैं। देखते हैं आपके पर्सन क्या आपको मिस कर रहे हैं। पेज ऑफ पेंटिकल्स। देखिए आपके पर्सन के मुझे ऐसे भी लग रहा है मन में इस वक्त ये भी आ रहा है कि वो फैमिली, आप दोनों के बीच में फैमिली की वजह से प्रॉब्लम है और वो फैमिली से भी फाइट करने के अब मूड में आ रहे हैं। देखिए पेज ऑफ पेंटिकल्स, ये पर्सन का फोकस इस वक्त आपकी तरफ है और सोच रहे हैं आपको लेकर, काफ़ी ज़्यादा सोच रहे हैं और मिस, मिस करती हुई तो एनर्जी है, बहुत पैशनेट है आपके लिए। और क्या फील कर रहे हैं? देखिए फोर ऑफ वेंट्स, ये पर्सन आपसे रिकॉन्सिलेशन चाहते हैं, ये आपके तरफ एक स्मॉल ऑफर लेकर आ सकते हैं रिकॉन्सिलेशन का, ये अपने तरफ से हो सकता है आपको बोल सकते हैं कि आपके साथ रिकॉन्सिलेशन चाहते हैं, एक होना चाहते हैं, जो दूरियां है उसे कम करना चाहते हैं, क्योंकि आपके एब्सेंस से आपके पर्सन की हालत ठीक नहीं है, बहुत ज़्यादा बेचैन हो रहे हैं कि आप उनको हो सकता है इस वक्त इग्नोर कर रहे हो, उस वजह से भी हो सकता है। देखते हैं आपके पर्सन क्या आपको मिस कर रहे हैं।
Ace of cups definitely ये पर्सन मिस कर रहे हैं और इनके दिल में इस वक्त तो आपके लिए बहुत स्ट्रॉन्ग इमोशंस है। देखिए टेन ऑफ़ सोर्ड्स का भी कार्ड है। ये नहीं चाहते कि आप दोनों का रिलेशनशिप एंड हो। इस वक्त ये पर्सन बहुत ज़्यादा दुख में है। हो सकता है आ, आपकी तस्वीरें इनके फ़ोन में हैं तो वो देख रहे हैं और जितना भी ये ट्राई करते हैं सिचुएशन में वर्क करना, ऐसा लगता है कुछ भी काम नहीं कर रहा है और खुद को ऐसा लगता है कि हारा सा हुआ फील करते हैं, बिट्रेड फील करते हैं, ठीक है, ऐसा आपके पर्सन फील कर रहे हैं। उनको ऐसा लगता है कि वो इस रिलेशनशिप में हर बार जो है अपने तरफ़ से कोशिश करते हैं, फिर भी हार जाते हैं, ठीक है, ऐसे ऐसे सिचुएशन है। देखते हैं what is what is ये पर्सन आपको जस्टिस देना चाहते हैं, मैसेज कम्युनिकेट आपको करना चाहते हैं। टेन ऑफ़ पेंटिकल्स, देखिए यहाँ पर डेथ आया है। ये पर्सन जो है ऐसा लगता है मुझे कि फैमिली की वजह से इस वक्त बहुत ज़्यादा अपसेट है। हो सकता है फैमिली की वजह से ही ये पर्सन आपके साथ जो है रिलेशनशिप इन्होंने एंड किया है और ये रिलेशनशिप एंड करके बहुत अपसेट है, बहुत अपसेट, बहुत डिसअपॉइंटेड हैं। इनको नहीं समझ में आ रहा है कि क्या करे आगे, फेयर रहना चाहते हैं ये, मतलब कोई भी ऐसा गलत डिसीजन नहीं लेना चाहते हैं। इस वजह से आपके पर्सन सोच रहे हैं और आपके तरफ प्यार भरा जो है एक ऑफ़र लेना चाहते हैं, बताना चाहते हैं कि वो आपको चाहते हैं, पर कहीं ना कहीं उनकी ईगो बीच में आ जाती है और फिर वो फीलिंग्स को फिर हाइड कर देते हैं, फिर टाइम लेते हैं बहुत ज़्यादा। तो ऐसा सिचुएशन आपके पर्सन के दिल में आती है। देखिए पर आपके पर्सन के दिल में फीलिंग्स डेफिनेटली है, इसमें कोई भी डाउट नहीं है और वो आपको बहुत ज़्यादा मिस कर रहे हैं इस वक्त। आपके पर्सन क्या आपको मिस कर रहे हैं और क्या बोलना चाहते हैं इस सिचुएशन में? यहाँ पर है you are the dream I go to every time I close my eyes. जब ये आँखें बंद करते हैं तो आप ही के सपने वो देखते हैं, आप ही के बारे में सोच कर सोते हैं। और क्या बोलना चाह रहे हैं? I know you kiss my picture. हो सकता है पर्सन आपकी पिक्चर किस करते हैं या आप करते हो, उन्हें ऐसा लगता है। और क्या बोलना चाह रहे हैं? You don't realise when you hurt. ठीक है, उनको ऐसा लगता है कि आप रियलाइज़ नहीं करते हो, जब आप उनको हर्ट करते हो तो आप वो रियलाइज़ नहीं करते हो। I have never missed anyone as much as I missed you. ठीक है, तो जो मिसिंग वाली हमारी क्वेश्चन है उसी का आंसर आ गया है कि आपके पर्सन जितना आपको मिस करते हैं आज तक उन्होंने किसी को भी मिस नहीं किया है। तो ये थी आज की रीडिंग, होप आपको अच्छी लगी हो। तो thanks for watching, thank you.